भारत माता के भारत माता के भारत माता के बंदे बंदे देश के सस्षी प्रधान मंत्री और दुनिया के सबसे लोग प्रिय राजनेता आधनिया स्री नरेंद्र मोधे जे भारते जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्स मानिया चौदरी भुपेंद्र सिंग्जे भारती जनता पार्टी के बरिश्ट नेता प्रदेश सरकार के मंत्रीगण सियोगेंद्र पाध्या जे ब्रजेश सिंग्जे जस्वंत सेने जे मानिय सांसत और केराना लोगसवा चेतर से भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी सि प्रदीब चौदरी जे भारती जनता पार्टी के सहरनपूर लोगसवा चेतर से लोगप्रिय प्रत्यासी सि रागहो लखन पाल सर्माजे भारती जन्ता पार्टी और सयोगी दलों के सभी नेतागाण और आधनिय प्रधान मंत्री जी के सागत के ले और उनका मार्ग दर्शन प्राप्त करने के ले आज या साहरन पूर्म है यहाँ पर उपस्तित सभी साहरन पूर्म के मेरे बैन और भाईयो आदिसक्तिमा भगवती साखंबरी किस पावन धरापर मैं देश के सशी प्रधान मंत्री जी का सहारन पूर्वासियों की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हो अविनंदन करता हो बैन और भाईयों अविनंदन करता हो स्वागत करता हो हमारे लिए संगठन ही सेवा है याद करिए करोना जैसी महामारी के दोरान आदनिये प्रधान मंत्री जी ने भारती जनता पार्टी के कोठी कोठी कारे करताओं को या मंत्र दे करके जनता जनारदन की सेवा को उस महामारी में बचाने के लिए समर्पित किया था और यही कारण है कि भारती जनता पार्टी का एक-एक कारे करता आज देश के अंदर आम जनमानस के विस्वास का प्रतीक बन करके मोदी जी के विजन को जमिनी धरातल पर उतारने के लिए पूरी प्रतिवदता के साथ कारे कर रहा है आज जब हम लोग सहारनपुर में उत्तर प्रदेश की लोगसभा चनाओ की तिस्षे देश के अंदर जब दोहजार चौबीस के लोगसभा का चनाओ की सुरुवात हुई है तो उत्तर प्रदेश के अंदर यह नमबर एक की लोगसभा है सहारनपूर से ही सुरवात होती है और जब 2024 के लोगसभा का चुनाव की सुरवात हुई है तो उत्तरप्रदेश के अंदर ये नंबर एक की लोगसभा है सहारनपूर से ही सुरवात होती है और सहारनपूर में आजादने प्रधान मंत्री जी का मार्ग दर्सन हम सब को प्राप्त होगा बेन और भाईयों हम सब स्वभाग्य सालिय हैं हमने बदलते वे भारत को देखा है हम ये कैसे भारत का दर्सन कर रहे है जो भारत दुनिया के अंदर बेस्विक मंच पर एक ग्लोबल लीडर के रूप म आज जाना जा रहा है जो भारत सुरकसित भी है जो भारत आज अपनी वर्ड कलास इंफरास्ट के लिए जाना जा रहा है जो भारत दुनिया के अंदर दिकास का मॉडल क्या होना चाहिए आज भारत दुनिया को दे रहा है और यही नहीं गरीब कल्यान के लिए क्या कारिक्रम होने चाहिए इसका मॉडल भी दुनिया के अंदर कोई दे रहा है तो भारत दे रहा है बेन और भाईयों भारत का ये मोडल क्यों यहीं तक सिमित नहीं है नौजमान की आजिविका हो या भारत की आस्ता का सम्मान पहले लोग हिचकते थे इन मुद्दों को ठच करने के लिए लेकिन आज कोई हिचक नहीं जो भारत का है भारती अताका है भारत के हित में है मोदी जी के नित्रत्व में उस कारे को करने में कोई हिचक नहीं उसमें कोई रुकावट नहीं कोई बेरियर नहीं और वही बेरियर आज जब धीरे धीरे सकरके समाप्तोय है तो एक नए भारत का दर्सन हम कर रहे हैं हमारी पीडी सववाग्य सालिये कि हम ने भारत का दर्शन भी कर रहे हैं ने भारत के अंदर अपने भोस्य का निर्मान भी कर रहे हैं आने वाली पीडी के भोस्य कोई बना रहे हैं और हमारा सववाग्य है आज सहरनपुर में नए भारत के सिल्पकार के रूप में प्रधान मंत्री मोधी जी का मार्ग दर्शनम सब को प्राप्त हो रहे होने जा रहा है बैनोर भाईयों देश का मॉडल कैसा होना चाहिए करोना कालखंड में दुनिया ने देखा लोग तांत्रिक मुल्यों के साथ इतनी बड़ी आवादी जी सकती है वहां की सभी प्रकार की विवस्ताएं उस कालखंड में कैसे दी जानी चाहिए कैसे प्रबंदन कोविड प्रबंदन कैसे होना चाहिए दुनिया भोचक थी क्योंकि हमारे पास एक करस्माई नित्रुत्व मोदी जी का था करोना प्रबंदन का हो दिकास का मॉडल का हो दुनिया की सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता के रुप में भारत को स्तापित करने का हो और अब तो दो दिन पहले बिटेन के प्रतिस्टित माने जाने वाले एक समाचार पत्र की एक रिपोर्टिंग हम सब का ध्याना करसित करती है दुनिया का ध्याना करसित करती है उसने जिकर किया है 21, 20, 21, 21, 21, 22 में उन्होंने इस बात का उले किया है कैसे पाकिस्तान के अंदर चन चन करके आतंग बादी मारे गए थे और उन आतंग बादियों को कैसे नस्ट किया गया था दा गार्डियन की इस रिपोर्ट का स्फ्रोत क्या है यहाँ वही बता सकता है लेकिन बहनों और भाईयों एक संदेश साप है जीरो टॉलेंस भरस्ताचार के खिलाप हो किसी भी प्रकार की अराजकता के खिलाप हो दुनिया के अंदर पहले जिन मुद्दों को छूने से लोग दरते थे आज दुनिया ने भी मान लिया है कि आतंग बाद दुनिया की एक चनौती है और आतंग बाद का समाधान हर हाल में होना चाहिए दुनिया कोई समस्या का समाधान से मुक्ति मिलनी ही चाहिए और भारत दुनिया के अंदर इसको नित्रत्व देगा यहां मोदी जी के नित्रत्व में साकार होगा इसमें कोई संदे अब किसी को भी नहीं होना चाहिए बैनोर भाईयो मोदी जी ने अम्बृत काल में हम सब को एक विक्सित भारत की संकलपना दी है और विक्सित भारत के लिए आजपुरे देश के अंदर एक नहीं पहस प्रारंबु हुई है ये चुनाओ भी विक्सित भारत को किस रूप में हमें आगे वढ़ाना है आपका एक वोट जनता जनारदन का एक वोट देश की तकदीर और तस्वीर को बदलने में कैसे निनाएक साबित हो सकती है 2014 उसका टर्निंग पॉइंट है और 2014 के बाद लगातार देश के अंदर जो प्रिवर्तन हुए है यह अभी उसका अधार है और आज इसी ले एक वोट हमें जाती के नाम पर नहीं संप्रदाय के अधार पर नहीं तुष्टी करण के अधार पर नहीं किसी भी प्रकार के वाद के अधार पर नहीं आने वाली पीड़ी के भुष्टी को हम आगे वढ़ा सकें इसके लिए हमारे पास एक करस्माई नित्रत्व के रूप में मोदी जी का यससी नित्रत्व हम सब के पास है और हम उनके नित्रत्व में विक्सित भारत की संकल्पना को साकार होते वे देखेंगे इस विस्वास के साथ दोजार चौबीस के अठारवीन लोगसवाज चुनाओं के लिए पुरे देश से सीले का आवाज आ रही है उत्तर रक्सिन पूरा पस्म एक ही आवाज है और आवाज है कि फिर एक बार फिर एक बार अपकी बार अपकी बार यहाँ आवाज के साथ हम सब को जुड़ जाना है और बहिनों भाईयों इसका अधार बनेगा एक-एक मद्दाता को मद्दान केंदर पर ले जाने का एक-एक मद्दाता को मद्दान केंदर में ले जाने का क्या आप लेकर के जाएंगे मोदी जी को इस बात के लिए अस्वस्त करिये क्या आप लोग लेकर के जाएंगे लेकर के जाएंगे कोई लाप्रवाही तो नहीं करेंगे यही बात कहते हुए मैं एक बार फिर से आधनिये प्रधान मंत्री जी का सहारनपूर की